गाइज आज मैं जिस मुवी को एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ उसमें हम लोग एक लड़की की स्टोरी देखने वाले हैं जिसको की जेल में डाल देया जाता है अपने फादर को मारने के जुरम में अब जेल में जाके उस लड़की की जुलाइफ है वो क्या लेती है या जेल में उस लड़की का सर्वाइवल हो भी पाता है या नहीं यही हम आज एक्स्प्रेंशन में देखने वाले हैं मुवी गाइस बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग है मैं आपको जरूर रिक्मेंट करूंगा यह मूवी देखना और आपको बहुत इंट्र दक्का देती है जिससे कि उनका जो से रह वे एक निकिली चीज में जाके लगता है जिससे कि उनके अंदास पौथी डेथ हो जाती है अब अगले दिन कोट में सुनवाई होती है और हम एना की मौम को देखते हैं जो की कोट में ही कह रहे थी कि एना के फादर बहुत अगले दिन हम लोग देखते हैं जो एना वह बहार जाती है घूमने के लिए तो यहाँ पर हम एक लड़की को देखते हैं जो की जिसका एक गरूप था जेल के अंदर वो एक बुरी लड़की थी आप लोग यह कह सकते हो कि वो एक गेंग्स्टर थी लड़कियों की गेंग्स्टर हम यहाँ पर देखते हैं वो लड़की एना को तंग करने की कुशिश करती है हम लोग देखते हैं एना जे एक दिन साफ सफाई का काम कर रहे होते तो लड़किया और उसके गृ्ट की सारी लड़किया एना को पिटाई करती है अब एना यहां पर वारडन के पास ले जा जाता है न इसे कहता है कि अगर तुम्हें इन सब चीजों से बचना है तो तुम्हें मुझे कुश करना हुआ अब एना क्या करते हैं उसके सामने बैठ जाती है अब उसकी बात को सुनकर एना जो है वहाँ से चली जाते हैं उसे बहुत गुस्स आ रहा था एना जाती है और यह बात को सुनकर रोने लगती है उसके पास और वो उससे कहती है कि मैं तुम्हारे गैंग में शामिल होना जाती हूँ और ये लड़की और कोई नहीं वही गैंग्स्टर थी हम लोग देखते हैं वो लड़की एनो का अपना फोन भी दिखाती है और वो एना को वो नशे भी दिखाती है जिससे कि एना नशा करना सीख जाती है पर वो एना से कहते है बदले में तुम्हें एक लड़की को मारना होगा और एना भी उसकी कहा मानती है और एक लड़की से पिटाई करती है हम लोग देखते हैं एना को फिर से वॉर्डन के रूम में ले जाता है यानकी फ्रैंक के रूम में और फ्रैंक को उसके सामने क्या करता है उसे कहता है कि अगर तुम्हें अपने केस से बचना है तो तुम्हें मुझे खुश करना होगा फ्रैंक को उसके सामने अपने सारे कपड़े उतार देता है उसके साथ इंटिमेट होता है अब एना को हम लोग देखते हैं वो और नशा करना सीख गई है यहाँ पर हम उस गैंक्स्टर के साथ एना को देखते हैं जो कि एना की साथ इंटिमेट होती है अब अगले सीन में हम लोग उसी ब्लैक गरल को देखते हैं जो कि एना की गुरूप की कुछ लड़कियों को मारन वाड़न भाई फिर से कहता है कि अगर तुम्हें बचना है तो मुझे खुश करना होगा तो वाड़न एना को फिर से नशे करवाता है और एना के साथ इंटिमेट होता है हम लोग देखते हैं जो एना है वो नशे की इतनी जादा आधी हो गई थी वह लड़कियों को पैसे द पर बहुत ही तकड़ा जगड़ा हो जाता है एना को एक काल गोठरे में बंद कर दिया जाता है उसके सारे कपड़े उतार दे जाते हैं फिर वहाँ पर फ्रेंक आता है और वो फिर उससे कहता है कि तुम्हें मुझे खुश करना होगा अगर तुम्हें यहां से निकलना है भाई मैं तो इस फ्रेंक के इस चीज से सुन सुनकर पग गया कि फ्रेंक कितनी बार बोलता है तो मैं खुश होना पड़ेगा बसकर भाई जान लेगा उसकी हम लोग अब फिर से देखते हैं एना को जो कि नशे की इतनी जादा आधी हो गए थी कि वो फिर से बाहर आती है और नशे खरीदने की कोशिश करती है और एक लड़किया थे उसके पास यानकी वही गैंग्स्टर आती है पर एना उसके हाँ पर गले में कुछ मार देती है जिससे कि एना को जो पागल पन था वो सिड़ चड़ चुका था नशे का अब यह लोग क्या करते हैं यहां पर ए सक्यू करा तो एना उनसे कहती है कि मुझे नशा चाहिए था अब हम लोग देखते हैं एना की जो हालत थी वो दिन पर दिन खराब होती जार थी नशा ना मिलने के वज़े से हम लोग एक दिन देखते हैं कि एना को एक उसी रूम में ले जा जा रहा था जहां पर नशे की पीडित वो थे पेशन्स थे हम देखते हैं एना उन्हें देखके सही हो जाते है क्योंकि एना को पता पड़ चुका था कि नशा उसके लिए कितना खराब है हम देखते हैं एना की मॉम को जो एना की पास आते हैं और कहते हैं कि मुझे पता पड़ चुका है सच कि तुम बे ग्रूप के साथ एना को परिशान करने लगती है अब एना भी दोस्तों चीज से तंगा जाती है तो वहां से भाग के नहीं की कोशिश करती है पर यहां पर एक ब्लैक लड़गी आते है जो कि उसको परिशान करके उसके गले पर काट देती है हम लोग देखते हैं अपने हाथ जो टैटू था वो हटा दिया है और टैटू हटाने के वज़ा से ही उस गैंग्स्टर ने एना के गाले पे काट लिया है अब यह बात जैसे ही फ्रैंक उसे पूछता है कि यह किसी ने करा तो एना उसे बता देती है कि यह सब उस नहीं करा है तो फ्रैंक क्या करता है उस ल करते हों वीडियो रिकॉर्ट कर लेती है अब यह इस वीडियो रिकॉर्डिंग को जो हाई हाई लैवल के ऑफिसर्स थे उनको दिखा देती है जिससे कि फ्रेंग को पुलिस पकड़ लेती है उसे लिकार ले लिया जाता है और आजले सीन में और वाईलन बजात को एक खक्षियू क्ष़ से कि अपड़ झाई नहीं कि अपड़ झाई नहीं